सभापती महोदय वित्मंत्री महोदय ने जो बजट सदन के सामने प्रस्तुत किया है वह बहुत ही बुद्धिमानी के साथ तैयार किया हुआ बजट है उन्होंने कोशिस यह की है कि अमीर और गरिब कोई भी कर से बज़ ना पाए लेकिन उन्होंने उद्द्योग पतियों को थोड़ी सी छूट भी दी है जो बड़े बड़े पूजी पती लोग हैं उनको कर से मुक्त किया है कुछ सुवधाएं दी हैं मैं नहीं समझ पाया हूँ कि ऐसा उन्होंने क्यूं किया है वा जो चाहेंगे उसको करेंगे लेकिन मैं भी जो सोचता हूँ उसको आपके सामने रखना चाहता हूँ इस विशय पर तीन चार दिन से चर्चा हो रही है मैंने उसको सुना है इस या उस पक्ष के किसी भी माननिय सदस्य ने यह निवेदन नहीं किया है कि खाद और पंपिंग सेट के उपर जो कर लगाया गया है वह उचित है सभी ने यह कहा है कि उसको माफ कर दिया जाना चाहिए जब सारे सदन के लोग सभी प्रतिनिदी एक आवाज से कहते हैं कि खाद और पंपिंग सेट के उपर कर ना लगाया जाए तो मैं समझता हूँ कि उनको इस बात को मान लेना चाहिए ऐसी कोई बात नहीं की जानी चाहिए जिसे किसान रुष्ट हो उनके उत्पादन में बाधा पड़े भारत गामों में बसता है असी प्रतिसत लोग गामों में रहते हैं हम गांधी जी के विचारों का अनुपालन करते हैं गांधी जी ने जो कुछ भी कहा गाउं के लोगों के लिए कहा ग्रामिर जनता के लिए कहा उन्होंने गामों के लोगों को उठाने की बात कही कोलकाता, चेनने, मुंबई, दिल्ली, आध, सहरों के रहने वाले लोगों की ही उन्नती हो और गामों में रहने वालों की ना हो ऐसा उन्होंने कभी नहीं कहा वित्मंत्री महोदय भी गांधी जी का शिष्ष अपने आपको कहते हैं और उनका रूप अपने रूप में देखते हैं और वह हैं भी इसलिए उनका यह करतव्य होना चाहिए कि गांधी जी के विचार के अनुसार वह सारे देश में मद्य निसेद को कार्यानवित करें चूंकि हमारा क्रशि प्रधान देश है इसलिए वह पसुधन को बढ़ाएं उन्नती की व्यवस्था करें और सारे देश में गवध को बंद कर दें सरकार ने यह संकल्प लिया है कि हिंदुस्तान में समाजवादी समाज और लोग कल्यानकारी राज्य के इस्थापना की जाएगी इस समय देश में आर्थिक विसमता अधिक है सभापती महोदय एक व्यत्ती की आमदनी तीन चार आने और दूसरे की दस बीस हजार रुपए है अगर वित्मंत्री महोदय इस विसमता को दूर नहीं करेंगे तो समाजवाद का नारा बिल्कुल कोरा और कागजी सिद्ध होगा इस देश में आठ दस करोड हर जनों का एक ऐसा वर्ग है जिसकी आर्थिक इस्तिती बहुत गिरी हुई है इस बजट में उनकी उन्नती और कल्याड की योजनाओं का समावेस होना चाहिए वित्मंत्री ने पंदरा सो करोड रुपए के जो कर लगाएं हैं उनसे देश के आम आदमियों की हालत खराब हो गई है मुझे इस बात की बड़ी प्रसनता है की योजना के अंतरगत देश में विकाफ कारिय हो रहा है और अब हम इस दिसा में जो कुछ कर पाएं हैं वहाँ प्रसंसनिय है लेकिन मुझे दुख के साथ कहना पड़ रहा है की जहां करशी के छेतर में उत्पादन बढ़ रहा है उद्योग के छेतर में उत्पादन बढ़ रहा है देश की संपत्ती बढ़ रही है हर आदमी की ओसत आए भी पड़ रही है फिर भी हमारे यहां की पुरानी गरीबी बिलकुल नहीं हटी है मैं समझता हूँ की यहां इस सदन के लिए और सरकार के लिए विचार करने का विशय है कि क्या कारण है कि जब हम 55 वर्ष से अपने देश की गारी कमाई का रुपिया और दूसरे देशों से कर्ज लेकर बड़ी बड़ी रक में देश की विकास के लिए खर्च कर रही है और देश में धन भी पैदा हो रहा है तब भी देश में जो लोग गरीब हैं उनकी गरीबी दूर नहीं हो पा रही है क्या या आशर की बात नहीं है मैं समझता हूँ कि इस पर विचार किया जाए या ठीक है कि हम समाजवाद के रास्ते पर जा रही है लेकिन समाजवाद के रास्ते पर ठीक ठीक चलें तो भी हम यह अनुवान नहीं लगा पाते कि कितने वर्सों में हमारे देश की गरीबी दूर होगी या ठीक है कि हम योजना के तरीके पर काम कर रही है लेकिन इस बात को देखने की अवशक्ता अब पैदा हो गई है कि देश में जो धन पैदा होता है वह कहां जाता है इतनी प्रगती होने पर भी हम देखते हैं कि गरीबी दूर नहीं हो पा रही है गरीब को खाने के लिए अन नहीं मिलता पहनने के लिए कपड़ा नहीं मिलता इसका क्या कारण है यह गंभिरता पूर्वक सोचने की बात है यह समस्या समाजवात का परताव पास करने से ही हल नहीं होगी कर रहीं होगी GUY बात के लिए जार लिए औा का जलनाया का